हेलो व्यूअर्स, आज का हमारा स्टोरी का टॉपिक है नेवर लाई स्पीक, यानी कभी झूठ मत बोलो। नेवर का मतलब होता है कभी नहीं, लाई का मतलब झूठ बोलना, स्पीक मतलब बोलना। ठीक है, इस स्टोरी की मदद से हम डिफ़िकल्ट वर्ड को सीखेंगे, किसी डिफ़िकल्ट सेंटेंस का कैसे हम मीनिंग निकालते हैं वो सीखेंगे। अगर आप बिगिनर्स हैं तो आप इस वीडियो को देखकर इंग्लिश आराम से सीख सकते हैं। तो चलिए हम स्टोरी को शुरू करते हैं। देखिए, पहला सेंटेंस है Tom had learn from his friends. Tom had learn यानी टॉम नाम का एक लड़का है, उसने सीखा था। किससे सीखा था? फ्रॉम his friend, अपने दोस्त से सीखा था। ठीक है, लर्न वर्ब टू है, ठीक है, लर्न वर्ब टू है, लर्न का वर्ब टू है लर्न। तो टॉम ने अपने दोस्त से सीखा था। क्या सीखा था? दैट की लाइंग, झूठ बोलना, इज़ द ईजीएस्ट, झूठ बोलना सबसे आसान वे है, सबसे आसान तरीका है आउट ऑफ एनी सिचुएशन, किसी भी सिचुएशन से निकलने का सबसे आसान तरीका है। ठीक है, टॉम ने अपने फ्रेंड से सुना था या फिर सीखा था कि झूठ बोलना किसी भी सिचुएशन से सबसे आसान तरीका है निकलने का। ठीक है, आगे है सो ही बिकेम, इसलिए उसने, बिकेम का मतलब होना होता है। ठीक है, बिकम का मतलब होना, बिकेम का मतलब हुआ। फॉन्ड ऑफ लाइंग मतलब झूठ बोलने की, and enjoy telling small lies, और वो छोटी छोटी झूठ बोलकर खुद को इंजॉय करते थे। उसने सीख लिया था छोटी छोटी झूठ बोलकर खुद को इंजॉय करना। ठीक है, फिर आगे देखते हैं सेंटेंस में क्या है। आगे है when his parents caught, when का मतलब जब, his parents उसके माता पिता, his parents उसके माता पिता, काउट कैच का वर्ब टू है काउट, कैच का वर्ब टू है काउट, यानी उसके माता पिता ने उसे पकड़ा, हिम उसे पकड़ा, एंड वॉर्न, वॉर्न का मतलब चेतावनी दिया, हिम अगेंस्ट, ठीक है, अगेंस्ट टेलिंग लाइज, किसी दूसरे के खिलाफ झूठ बोलने के लिए उसके माता पिता ने उसे पकड़ा और चेतावनी दिया। ही श्रग्ड, उसने टाल दिया, देम ऑफ, उसने टाल दिया उसे। Saying lies never harm anyone, lies never harm anyone, किसी को भी चोट नहीं पहुंचाना चाहिए, ऐसा उसने कह कर दिया और, और उसने टाल दिया। आगे है टॉम्स फादर डिसाइडेड, टॉम के जो पिता थे उसने डिसाइडेड किया, यानी फैसला किया। क्या फैसला किया? टू एक्सप्लेन, व्याख्या किया, टू हिम उसे, वाई लाइंग इज़ बैड, कि झूठ बोलना क्यों बुरा है। जब टॉम ने झूठ बोलना बंद नहीं किया तो टॉम के फादर ने फैसला किया कि उसे समझाना है कि झूठ बोलना क्यों बुरा है। वन इवनिंग, एक शाम, वन इवनिंग एक शाम, Tom and his father, Tom और उसके पिता were walking down the street. एक शाम टॉम और उसके पिता स्ट्रीट यानी गली में घूम रहे थे, विथ सम ग्रॉसरीज, कुछ किराने का सामान लेने के लिए या फिर लेकर गली में घूम रहे थे। जस्ट then, उसी समय, दे साव अ कार, उसने एक कार देखा, rammed into a book store, जो कि एक बुक स्टोर में टक। फिर आगे है टॉम्स फादर आस्क, टॉम के पिता ने पूछा एक मैन को यानी एक आदमी को, व्हाट हैपेंड, व्हाट हैपेंड का मतलब क्या हुआ है। एंड ही रिप्लाइड, और उसने जवाब दिया, उस आदमी ने जवाब दिया, the car driver lied, car driver झूठ बोल रहा है, टू हिज फादर, अपने पिता से, दैट की he could see without spectacles, कि उसने बिना चश्मे के उसे देखा था या फिर नहीं देखा था। They both were in the car, वे दोनों कार में थे, व्हेन द एक्सीडेंट, जब एक्सीडेंट हुआ था, हैपेंड का मतलब हुआ था। The father is seriously hurt, father को बहुत ही ज़्यादा हर्ट हुआ, बहुत ही ज़्यादा तकलीफ हुआ। आगे है I am sure the boy regrets, I am sure the boy को रिग्रेट्स हुआ, पछतावा हुआ, एवर लाइंग, झूठ बोलने के लिए। Tom's father looked Tom and said, Tom के पिता ने टॉम की तरफ देखा और कहा, सी टॉम, देखो Sam, a lie is a so dangerous, झूठ बोलना बहुत ही खतरनाक है। इट कैन हर्ट पीपल, यह लोगों को हर्ट पहुंचाता है, यह लोगों को दुख पहुंचाता है या फिर चोट पहुंचाता है। जैक को रियलाइज्ड हुआ, जैक को एहसास हुआ, the huge cost of a lie, stop lying. इसके बाद उसने बहुत ही झूठ बोला, इसके बाद उसने झूठ बोलना स्टॉप कर दिया। तो इस स्टोरी की मदद से उसने झूठ बोलना स्टॉप कर दिया।